जय हिंदी। किस्मत के भरोसे रहने का सिर्फ एक ही मतलब है, खुद पर भरोसा ना होना। यदि आपके अंदर संघर्ष करने की हिम्मत है तो जीवन में वही मिलेगा जो आप चाहोगे। नमस्कार, जय हिंद। तो कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं सभी नौजवान बहुत ही अच्छे होंगे और अपने एग्जाम, अपने ट्रेड और जो नौजवान वर्तमान में फिजिकल की तैयारी कर रहे हैं वो बहुत ही शानदार तरीके से अपने एग्जाम, अपने फिजिकल की तैयारी कर रहे होंगे। दोस्तों, एग्जाम तक, अपने फिजिकल तक आपको इसी लगन, इसी जुनून के साथ आपको पढ़ाई करना है। जिन नौजवानों का एग्जाम है इकतीस जनवरी, अट्ठाईस फरवरी को, उनको नॉन स्टॉप क्लास से अटेम्प्ट करना है ताकि आपकी सफलता में किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी। और जो नौजवान वर्तमान में फिजिकल की तैयारी कर रहे हैं उनके रैलियों के फार्म भी स्टार्ट हो गए हैं और बहुत सी जगह पर रैली का नोटिफिकेशन मिल गया है कि आपका फिजिकल कब होगा। तो लगन, जुनून और जज्बे के साथ मेरे दोस्त आप फिजिकल की भी तैयारी कीजिए और साथ साथ में रिटर्न की आप इतनी मजबूत तैयारी कीजिए ताकि आपकी सफलता में किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी। हम ज्यादा बातें ना करते हुए दोस्तों फाइनली आज के सेशन की तरफ बढ़ते हैं। आज का सेशन आपकी डिमांड के अकॉर्डिंग होगा मेरे दोस्ती। आप सभी के कमेंट्स आ रहे थे कि सर मैथ का मॉक टेस्ट लिया जाए, तो आज मेरे दोस्ती भारतीय सेना के मॉडल टेस्ट पेपर जब आप फौज का पेपर देने बैठोगे तो पार्ट सी के अंदर मेरे दोस्ती मैथ एंड रीजनिंग के मेरे दोस्त क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उन्हीं क्वेश्चनों के बारे में हम आज डिस्कस करेंगे जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पिछले आर्मी के पेपरों में बार बार पूछे गए और इसी अकॉर्डिंग, इसी बैच के अकॉर्डिंग आपको मेरे दोस्त अपने एग्जाम की प्रिपरेशन करनी है ताकि आपकी सफलता में किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी। अब की बार मेरे दोस्ती 2021 में आपको फौज की वर्दी पहनना है, आपकी जगह है मेरे दोस्त यहां पर नहीं, बॉर्डर पे है। तो फाइनली दोस्तों हम शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। एक बार पुनः हिंदुस्तान के सभी नौजवानों को मेरा नमस्कार, जय हिंद। जो हमें दूर दराज कोनों से सुन पा रहे हैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों फाइनली शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। पेन और कॉपी साथ में लेकर बैठना। फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, यदि किसी विद्यालय में सत्तर प्रतिशत विद्यार्थी लड़के हैं और लड़कियों की संख्या पांच सौ चार है तो लड़कों की संख्या क्या है? यह आपको बताना है मेरे दोस्ती। लड़कों की संख्या आपको बताना है मेरे दोस्ती। लड़के आपको सत्तर प्रतिशत दे रखा है और लड़कियों की संख्या आपको पांच सौ चार दे रखी है, तो आपको लड़कों की संख्या बताना है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। सभी नौजवान ईमानदारी से अपनी रफ कॉपी के अंदर इस क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। जिन नौजवानों को नहीं आता है, आपका ध्यान मेरे दोस्ती बिल्कुल मोबाइल फोन की स्क्रीन पे होना चाहिए, चैट सेक्शन में नहीं। देखिए मेरे दोस्त, किसी विद्यालय में सत्तर प्रतिशत विद्यार्थी है, आपको मेरे दोस्ती टोटल सौ प्रतिशत मानना है। क्लियर है? आगे कहता है सत्तर प्रतिशत मेरे दोस्त इसमें लड़के हैं। कितने प्रतिशत है भैया? सत्तर प्रतिशत है। ये मेरे दोस्ती बॉयज है, ठीक है।
आगे क्या कहता है देखिए, और लड़कियों की संख्या 504 है तो मेरे दोस्त 100 में से 70 प्रतिशत अगर बॉयज़ है तो आप कहोगे सर 30 प्रतिशत है, ये इसके अंदर गर्ल्स है। क्लियर है मेरे दोस्त, 30 प्रतिशत गर्ल्स है। लेकिन मेरे दोस्त गर्ल्स की जो संख्या, लड़कियों की जो संख्या दे रखी है, ये दे रखी है 504 ठीक है? तो मेरे दोस्त देखिए 30 बराबर 504 है तो एक बराबर कितना होगा मेरे दोस्ती? 504 बटा तीस इंटू आपको मेरे दोस्त लड़कों की संख्या निकालना है तो लड़कों से आप मल्टीपल करा दीजिए सत्तर से। क्लियर है? एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कटेगा और तीन से मेरे दोस्त 504 है, ये एक सौ अड़सठ बार कटेगा। क्लियर है? एक सौ अड़सठ और मेरे दोस्ती सात को आप जब मल्टीपल कराओगे तो मेरे दोस्ती ये इनका मल्टीपल आएगा ग्यारह सौ छिहत्तर। तो इसका राइट आंसर जो नौजवान ऑप्शन ए बता रहे हैं ग्यारह सौ छिहत्तर, वो बिल्कुल करेक्ट बता रहे हैं। बहुत बढ़िया मेरे दोस्ती, शाबाश। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़ ही। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्ती, अक्ष की आय वाई की आय से 20 प्रतिशत अधिक है, वाई की आय अक्ष की आय से कितने प्रतिशत कम है? बहुत ही शानदार क्वेश्चन है मेरे दोस्त, फौज का फेवरेट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में डेफिनेटली ऐसा क्वेश्चन पूछा जाएगा। या फिर क्वेश्चन ऐसे आता है कि राम की आय शाम की आय से 20 प्रतिशत अधिक है, तो बताइए श्याम की आय राम की आय से कितने प्रतिशत कम या अधिक है। तो ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट बनते हैं मेरे दोस्त। तो देखिए इसकी ट्रिक मेरे दोस्त आपको लिखना है, सभी नौजवान है वो नोट कर लीजिए मेरे दोस्त। इसकी ट्रिक रहेगी आपकी कमी या वृद्धि, जितने भी आपको मेरे दोस्त कमी या वृद्धि दे रखा है उसको हमेशा ऊपर लिखना है, नीचे आपको 100 प्लस माइनस मेरे दोस्त कमी या मेरे दोस्त जो आपको वृद्धि दे रखा है वो आपको 100 के साथ करना है और मल्टीपल आपको 100 से करना है। क्लियर है? ये आपको ध्यान रखना है, इस ट्रिक को मेरे दोस्त आप ही नोट कर लेना। तो यहां पर कहा है 20 प्रतिशत अधिक, तो जितना दे रखा है उतना आपको ऊपर लिखना है, नीचे अधिक के लिए कहा है तो 100 प्लस 20 कितना होगा 120, और इंटू आपको 100 से कराना है। एक जीरो से एक जीरो, दो से बारह छह बार, और छह से सौ है ये सोलह से ही दो बट्टा तीन बार कटेगा। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, जो नौजवान बता रहे हैं इनमें से कोई नहीं, वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं। बहुत बढ़िया, शाबाश मेरे दोस्त। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ ही। नेक्स्ट कहता है पांच संख्याओं का औसत आपको दे रखा है 46 तथा उनमें से प्रथम चार संख्याओं का जो औसत है वो 45 45 है, पांचवी संख्या आपको बताना है। ऐसा क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में डेफिनेटली मेरे दोस्ती पूछा जाता है। सभी नौजवानों को सेशन ईमानदारी से देखना है। आज की क्लास जो नौजवान कंप्लीट देखेगा मैथ का क्वेश्चन उसके एग्जाम में गलत नहीं होगा और आपके सिलेक्शन में दिक्कत भी नहीं आएगी। देखिए पांच संख्याओं का मेरे दोस्त आपको जो एवरेज औसत दे रखा है वो छियालीस दे रखा है, 46। तो कुल औसत कितना होगा, छियालीस इंटू पांच होता है मेरे दोस्त 230। क्लियर है? आगे कहता है तथा उनमें से प्रथम चार संख्याओं का औसत है ये 45 45 दे रखा है, तो 45 इंटू चार कितना होता है? 180, 180 होता है। आपको पांचवी संख्या बताना है, तो मेरे दोस्ती पांचवी संख्या है ये होगी मेरे दोस्ती 230 माइनस एक सौ अस्सी, आप जब घटाओगे तो 50 50 बचेगा, तो पांचवी संख्या आपके पास है ये मेरे दोस्ती 50 आएगी। ऑप्शन इसका मेरे दोस्ती डी जो नौजवान बता रहे हैं वो बिल्कुल करेक्ट बता रहे हैं। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ ही। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है एक धावक 200 मीटर की दौड़ 24 सेकंड में पूरी करता है, उसकी चाल किलोमीटर प्रति घंटे में आपको बताना है, और कमेंट बॉक्स में भी बताना 200 मीटर आपको कितना समय लगता है जो वर्तमान में तैयारी कर रहे हैं 200 मीटर में। किलोमीटर पर आवर में मेरे दोस्त आपको इसकी चाल बताना है। चाल बराबर क्या होता है? आप कहोगे सर दूरी बट्टा समय होता है। दूरी आपको 200 मीटर दे रखा है, समय आपको 24 सेकंड दे रखा है, आपको चाल किलोमीटर पर आवर में बताना है, तो आप मेरे दोस्त किलोमीटर पर आवर में बताओगे तो अठारह बटे पांच से आपको इसको मल्टीपल कराना होगा। क्लियर है? काट लीजिए मेरे दोस्त, छह से कटेगा चार बार, छह से कटेगा तीन बार, पांच से मेरे दोस्त 200 कटेगा 40 बार। क्लियर है? और चार से 40 है ये 10 बार कटेगा, और 10 और 3 का मल्टीपल होता है 30, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, 30 किलोमीटर पर आवर उसकी चाल होगी। क्लियर है? बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ ही। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, अभी नोट कर लेना, आपके एग्जाम में छप गया है, छाप लेना मेरे दोस्त आप भी अपनी कॉपी के अंदर। यदि 15 आमों का क्रय मूल्य 20 आमों के विक्रय मूल्य के बराबर है तो आपको हानि प्रतिशत बताना है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, सभी नौजवान ईमानदार से इस क्वेश्चन को छाप लेना मेरे दोस्त, एग्जाम में छप गया है, अभी नोट कर लेना। 15 आमों का मेरे दोस्त आपको जो कॉस्ट प्राइस जो क्रय मूल्य है ये मेरे दोस्त ये कहता है कि 20 आमों के विक्रय मूल्य के बराबर है। ऐसे क्वेश्चन हमने आपको करवा रखे हैं कि ये बराबर वाला है, ये क्रय मूल्य होगा और ये होगा विक्रय मूल्य। ठीक है, तो क्रय मूल्य होगा 20, विक्रय मूल्य होगा 15, तो 20 में खरीदेगा 15 में बेचेगा तो क्या होगा? आप कहोगे सर उसे हानि होगी। भैया कितने की होगी? 5 की होगी। और लाभ या हानि प्रतिशत हमेशा मेरे दोस्त क्रय मूल्य पे निकलता है। क्रय मूल्य है 20 इंटू आपको 100 से मल्टीपल कराना है, पांच सौ बीस, चार से सौ है, ये कटेगा 25 बार, तो इसका राइट आंसर होगा 25% की मेरे दोस्त उसे हानि होगी। कितने प्रतिशत की? 25% की होगी। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ ही। नेक्स्ट कहता है यदि किसी आयत की लंबाई और चौड़ाई में तीन अनुपात दो का अनुपात है और इसका माप है ये मेरे दोस्त यहां पर आप 20 सेंटीमीटर करना, इसका जो मेरे दोस्त परिमाप है ये 20 सेंटीमीटर है, तो आयत का आपको क्षेत्रफल बताना है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। इससे पहले जितने भी हिंदुस्तान के कर्म योद्धा नौजवान हमें सुन पा रहे हैं, सेशन को एक बार दबा के लाइक कर दीजिए मेरे दोस्तों, ताकि हम अच्छी तरीके से आपको क्वेश्चन एक्सप्लेन करके समझाएं, एनर्जी मिलती है। लाइक कीजिए मेरे दोस्त।
यहां पर मेरे दोस्त देखिए, किसी आयत की लंबाई और चौड़ाई में तीन अनुपात दो का अनुपात है और इसका जो परिमाप है यह आपको 20 सेंटीमीटर दे रखा है। आयत का आपको क्षेत्रफल बताना है। क्लियर है? देखिए माना मेरे दोस्त आयत की लंबाई और चौड़ाई यह है मेरे दोस्त तीन अक्ष और दो अक्ष, ठीक है। आयत का मेरे दोस्त परिमाप क्या होता है? दो कोष्टक लंबाई प्लस चौड़ाई होता है। क्लियर है? दो कोष्टक की लंबाई आपको तीन दे रखा है, चौड़ाई है प्लस चौड़ाई आपको दो दे रखा है, तीन दो पांच और दो, तो आयत का आपके पास मेरे दोस्त जो परिमाप है ये आ जाएगा दस अक्ष। क्लियर है? अब आगे देखिए मेरे दोस्त, ये परिमाप है ये है दस अक्ष और आपको दे रखा है मेरे दोस्त बीस सेंटीमीटर परिमाप, ठीक है। तो देखिए अक्ष बराबर कितना होगा, बीस बट्टा दस, तो कितना आएगा आपके पास मेरे दोस्त दो सेंटीमीटर, ठीक है। अब देखिए मेरे दोस्ती अक्ष की जो वैल्यू है ये आपके पास दो सेंटीमीटर आई है, तो तीन अक्ष और दो अक्ष हमने शुरू में माने थे, तो अक्ष की वैल्यू यहां पर आप रख दीजिए, तो तीन इंटू दो कितना होता है भैया, छह होता है, दो इंटू दो कितना होता है भैया, चार होता है। क्लियर है? तो आपके पास मेरे दोस्तों लंबाई और चौड़ाई है ये छह सेंटीमीटर और चार सेंटीमीटर आ गई है। क्लियर है? लंबाई है छह सेंटीमीटर और चौड़ाई आपके पास आ गई चार सेंटीमीटर, ठीक है। आयत का क्षेत्रफल क्या होता है भैया, आप कहोगे सर लंबाई इंटू चौड़ाई होता है, तो इनका मल्टीपल कराइए कितना होगा, चौबीस वर्ग सेंटीमीटर इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन ए जो नौजवान बता रहे वो बिल्कुल करेक्ट बता रहे हैं। अगर मेरे दोस्त आपको परिमाप क्षेत्रफल इनका अगर आपको सूत्र पता है तो मेरे दोस्त क्षेत्रमिति का क्वेश्चन आपके एग्जाम में गलत नहीं होगा और डायरेक्ट आपके एग्जाम में फार्मूला का क्वेश्चन भी मेरे दोस्त ही पूछा जाता है। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ ही। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त एक गोले का पृष्ठीय जो क्षेत्रफल है ये आपको दे रखा है चौसठ पाई सेंटीमीटर स्क्वायर, इसका आपको व्यास बताना है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, टेक्निकल वाले नौजवान है आपके लिए तो ये इंपॉर्टेंट है और सभी नौजवानों को इसका राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। देखते हैं मेरे दोस्त आपकी तैयारी कैसी है। क्लियर है? गोले का मेरे दोस्त जो पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला होता है ये ध्यान रखना पाई आर स्क्वायर होता है, फोर पाई आर स्क्वायर, ये आपको ध्यान रखना है। सोल्व करना कमेंट बॉक्स में इसका राइट आंसर बताना है। देखते हैं आपकी तैयारी मैथ की कैसी है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट देखिए भैया बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। रमेश ने अपनी घड़ी एक सौ अट्ठानवे रुपए में बेच दी, यदि उसको दस प्रतिशत लाभ हुआ तो उसने घड़ी कितने रुपए में खरीदी? बहुत ही मेरे दोस्त शानदार क्वेश्चन है। खरीदी आपको क्रय मूल्य बताना है, उसने बेची मेरे दोस्त एक सौ अट्ठानवे रुपए में है, आपको बताना है उसको खरीदी कितने रुपए में थी। ठीक है, खरीदी क्रय मूल्य आपको बताना है, बेच दी मेरे दोस्त एक सौ अट्ठानवे, विक्रय मूल्य तो ध्यान रखना मेरे दोस्त क्रय मूल्य निकालने के लिए आपको जो फार्मूला लगाना है भैया वो लगाना है विक्रय मूल्य इंटू सौ। नोट कर लेना भैया, यही क्वेश्चन आपको मेरिट में लेकर आएगा। विक्रय मूल्य इंटू सौ बट्टा सौ प्लस माइनस मेरे दोस्त लाभ या हानि हुआ है वो आपको करना है। विक्रय मूल्य है एक सौ अट्ठानवे इंटू सौ बट्टा मेरे दोस्त दस प्रतिशत का लाभ एक सौ दस, एक बिंदी से एक बिंदी, ग्यारह से मेरे दोस्त एक सौ अट्ठानवे है, ये अट्ठारह बार कटता है, अट्ठारह और दस का मल्टीपल एक सौ अस्सी। तो मेरे दोस्त वो घड़ी है ये रमेश ने एक सौ अस्सी रुपए में मेरे दोस्ती खरीदी थी। ऑप्शन इसका बी जो नौजवान बता रहे हैं वो बिल्कुल करेक्ट बता रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए भैया, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, बहुत सारे नौजवान इस क्वेश्चन में गलती करते हैं। देखिए क्वेश्चन है मेरे दोस्त दो एक्स बट्टा तेरह बराबर दो, तो आपको बताना है मेरे दोस्त अक्ष के बराबर क्या आएगा। अब देखिए इसको मेरे दोस्त आपको सोल्व करना है, तो कैसे आप सोल्व करोगे, तेरह दो छब्बीस प्लस अक्ष, क्लियर है, छब्बीस प्लस अक्ष कैसे आया आप सभी को पता है, छब्बीस प्लस अक्ष बट्टा तेरह बराबर आपको दो दे रखा है, ठीक है। तो ये तेरह उस तरफ जाएगा तो ये मल्टीपल का हो जाएगा। तो आगे देखिए मेरे दोस्ती छब्बीस बराबर मेरे दोस्ती छब्बीस प्लस अक्ष, ठीक है। तो मेरे दोस्त अक्ष बराबर क्या होगा, ये छब्बीस उस तरफ जाएगा तो माइनस का हो जाएगा, छब्बीस माइनस छब्बीस कितना बचेगा भैया, जीरो बचेगा। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट कहता है एक धनराशि चक्रवर्ती ब्याज की दर से पंद्रह वर्षों में मेरे दोस्त दोगुनी हो जाती है, तो वह कितने वर्षों में मेरे दोस्त आठ गुनी हो जाएगी। बहुत ही इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अभी नोट कर लेना मेरे दोस्त, आपके एग्जाम में डेफिनेटली क्वेश्चन पूछा जाएगा। और जब चक्रवर्ती ब्याज की दर से आपको पूछे तो आपको इस क्वेश्चन को कैसे सोल्व करना है, एक शानदार आपको ट्रिक बताते हैं। हमेशा आपको दूसरा वाला मेरे दोस्ती यहां पर जो गुनी हो जाएगी समय दे रखा है, इसको पावर में कन्वर्ट करना है, तो दो की पावर तीन कितना होता है भैया, आठ होता है। और पहले वाले समय से आपको इसको मल्टीपल कराना है, पंद्रह या पैंतालीस, तो इसका राइट आंसर होगा पैंतालीस वर्ष, इसका राइट आंसर होगा मेरे दोस्त। इतना इजी आपको कोई नहीं बताएगा। यहां पर आपको N one minus N two ऐसा नहीं मेरे दोस्ती, बिल्कुल शॉर्ट ट्रिक आपको बताई है। सेकंड वाले समय को मेरे दोस्त आपको क्या करना है, एक बार हम आपको दोबारा बता देते हैं मेरे दोस्ती। ये देखिए सेकंड वाले समय को आपको पावर में कन्वर्ट करना है, दो की पावर तीन होता है आठ, इसी पावर को मेरे दोस्त पहले वाले समय से आपको मल्टीपल कराना है, पंद्रह दिया पैंतालीस। उम्मीद करता हूं समझ में आया होगा। बात करते हैं नेक्स्ट, देखिए मेरे दोस्त अब पांच क्वेश्चन हम मेंटेबिलिटी रीजनिंग के वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि फौज के फेवरेट क्वेश्चन और बार बार मेरे दोस्त ही पूछे जाते हैं। देखिए मेरे दोस्त क्वेश्चन कहता है जैसे बल्ब संबंधित है प्रकाश से, वैसे ही चिमनी संबंधित किससे है, ये आपको बताना है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, चार शानदार ऑप्शन आपके पास है, दीवार, धुआं, उष्मा, वायु। ये बताना है मेरे दोस्त बल्ब संबंधित है प्रकाश से, वैसे ही चिमनी है ये किससे संबंधित है। बिल्कुल इसका राइट आंसर होगा भाई ऑप्शन बी।
धुआं इसका राइट आंसर होगा। बल्ब है ये प्रकाश देता है, उसी प्रकार मेरे दोस्त चिमनी है ये धुआं देती है, ये आपको ध्यान रखना है। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ ही। नेक्स्ट कहता है अमित पूर्व दिशा में 15 किलोमीटर गया, तब वह बाएं मुड़कर 5 किलोमीटर चला, फिर बाएं मुड़कर वह 15 किलोमीटर चला, तो अमित प्रारंभिक स्थान से कितने दूरी पर है? मेरे दोस्ती डायरेक्शन दिशा परीक्षण का क्वेश्चन एक क्वेश्चन दो नंबर का भैया नोट कर लेना, छप गया है आपके एग्जाम में, डेफिनेटली पूछा जाएगा, ये आपको मेरे दोस्ती ध्यान रखना है। देखिए अगर आपको मेरे दोस्त डायरेक्शन में दाएं बाएं का अगर पता है तो जिंदगी में क्वेश्चन गलत नहीं होगा मेरे दोस्ती। देखिए पूर्व दिशा में ये प्रारंभिक स्थान है, ससुरा कहता है पंद्रह किलोमीटर ये पूर्व दिशा में गया, कितना गया भैया? पंद्रह गया। आगे कहता है तब वह बाएं मुड़कर, बाएं इस तरफ मुड़ेगा और दाएं नीचे मुड़ेगा, ये पांच किलोमीटर चला, ये लीजिए पांच चला, फिर ये बाएं मुड़ गया वापिस मेरे दोस्त बाएं मुड़ के चला पंद्रह किलोमीटर। आपको बताना है तो अमित प्रारंभिक स्थान से कितने दूरी पर है, तो भैया ये कितनी दूरी है, ये है पांच, तो मेरे दोस्त ये पांच ही चलेगा। ऑप्शन इसका मेरे दोस्त डी राइट होगा, क्योंकि इधर इतना चला तो ये वापस भी मेरे दोस्त उतना ही आ गया, तो ये चला कितना भैया, ये पांच किलोमीटर चला, इसका राइट आंसर होगा पांच। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ ही। ऐसे क्वेश्चंस भी आपके एग्जाम में डेफिनेटली पूछे जाते हैं। पी एल टी अनुपात यू के यू क्यू वाई समानुपात एन बी एस अमन अनुपात क्या होगा? बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। अगर इनका आपको मेरे दोस्त कोड पता है कि पी कितने पे आता है, एल कितने पे आता है, टी कितने पे आता है, तो पेन उठाने की आपको जरूरत नहीं है मेरे दोस्त। पी आता है सोलह पे, यू आता है मेरे दोस्त इक्कीस पे, तो प्लस पांच मेरे दोस्त इसने किया है। एल बारह पे आता है, क्यू सत्रह पे आता है, तो प्लस पांच किया है। टी बीस पे आता है, वाई है ये पच्चीस पे आता है, तो प्लस मेरे दोस्त पांच किया है। तो उसी प्रकार मेरे दोस्त आपको नेक्स्ट जो समानुपात दे रखा है कि इनके बीच में जो रेशियो है वही रेशियो आपको इनके बीच करना है मेरे दोस्त, क्लियर है। तो एन मेरे दोस्त चौदह पे आता है, कितने पे आता है भैया? चौदह पे आता है। चौदह प्लस पांच करोगे तो उन्नीस, उन्नीस पे क्या आएगा? एस आएगा। बी दो पे आता है, प्लस पांच करोगे तो सात पे क्या आएगा भैया? सात पे सर जी आएगा। एस उन्नीस पे आता है, प्लस पांच करोगे तो उन्नीस पांच चौबीस होता है, चौबीस पे क्या आएगा? अक्ष आएगा। तो एस जी अक्ष ऑप्शन इसका ए जो नौजवान बता रहे हैं वो बिल्कुल करेक्ट बता रहे हैं। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ ही। नेक्स्ट क्वेश्चन तो बहुत इंपॉर्टेंट है, रिश्ता वाला क्वेश्चन तो आपके एग्जाम का फेवरेट क्वेश्चन है मेरे दोस्त। यदि एफ ए का भाई है, सी ए की बेटी है, के एफ़ की बहन है, जी सी का भाई है, तो जी का चाचा कौन है, ये आपको बताना है। देखिए मेरे दोस्ती, ये है एफ, एफ है, ये मेरे दोस्त ए का भाई है, ठीक है, भाई के लिए आप प्लस का निशान लगाइए। आगे क्या कहता है, सी है वो ए की बेटी है, सी ए की बेटी है तो बेटी के लिए माइनस का निशान लगाइए। आगे कहता है के एफ की बहन है, ये लीजिए ये के है, ये एफ की बहन है तो माइनस का निशान लगाइए। आगे कहता है जी है, ये सी का भाई है, जी है सी का भाई तो प्लस का निशान लगाइए। आगे कहता है तो जी का चाचा कौन होगा भैया, तो जी का चाचा कौन होगा, जी के पापा जी का भाई होगा, वही जी का चाचा होगा। तो यहां पर भाई कौन है, एफ है, तो एफ होगा चाचा। तो इसका राइट आंसर होगा भैया ऑप्शन डी, जो नौजवान बता रहे हैं उनका क्वेश्चन मेरे दोस्ती रिश्ता वाला क्वेश्चन गलत नहीं होगा। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट देखिए श्रेणी के क्वेश्चंस भी आपके एग्जाम में मेरे दोस्त पूछे जाते हैं। चार दस तेईस पचास, आगे कौन सी संख्या आएगी ये आपको बताना है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। तो देखिए सभी नौजवानों का ध्यान सामने होना चाहिए। चार से आप दस की तरफ जाओगे तो चार इंटू दो प्लस आपको दो करना है, चार दो आठ प्लस दो आपको करना है। क्लियर है। आगे देखिए मेरे दोस्त, दस से तेईस की तरफ जाओगे तो दस इंटू दो प्लस आपको तीन करना है, ठीक है, प्लस तीन करना है। दस दुआ बीस प्लस तीन तेईस होगा। आगे देखिए तेईस इंटू दो होता है छियालीस प्लस आपको चार करना है। उसी प्रकार पचास इंटू दो सौ होता है और प्लस आपको पांच करना है, तो एक सौ पांच इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन बी जो नौजवान बता रहे हैं वो बिल्कुल करेक्ट बता रहे हैं। जिन्होंने सेशन को अभी तक लाइक नहीं किया है तो दबा के महाकाल का नाम लेकर सेशन को लाइक कीजिए। सभी नौजवान ईमानदार से बताएंगे आप इन पंद्रह में से अगर बारह प्लस का बिल्कुल अगर आप राइट जवाब देते हैं तो आपके सिलेक्शन में किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी और बहुत ही जल्द आपको ब्रह्मास्त्र कोर्स मेरे दोस्त दे दिया जाएगा। आपके एग्जाम तक मेरे दोस्त नॉन स्टॉप आपको उसमें पढ़ाई करवाई जाएगी, बहुत ही जल्द आपको दिया जाएगा। सभी नौजवान जाते जाते भारत माता का जयकारा लगाएंगे, एक साथ बोलेंगे भारत माता की जय। तो मिलते हैं आपको कल बेहतरीन क्लास के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम, इनकलाब जिंदाबाद।